नमस्कार मैं प्रशान देदी बुक्सिन रेक की नई किताब श्रिंखला के दसवे अंक में आप सभी का स्वागत करता हूँ इस अंक में जो किताब है मेरे हाथ में वो है जटायू जिसे शुशान शर्मा जी ने लिखा है और इसे छापा है राजर्शी प्रकाशन मुझफरपुर ने इसका मूल है 200 रुपए और यदि शुशान शर्मा जी पेशे से पेशा नहीं कह सकते अभी चात्र है शोधार्थी है जे रफ क्वालिफाई करने के बाद ये बनारस हिंदू विश्व विद्याले से हिंदी साहित के विशय पर शोध कर रहे हैं और यदि किताब की अंतरवस्त की बात करूं तो मैं अपना जो रिव्यू है वो फ्रेम करने में मुझे मुझे मुश्किल आ रही है क्योंकि यह पुस्तक बड़ी उल्टी धार कह सकते हैं आज जो कि प्रगतिवाद अपनी परंपराएं तोड़ रही है बहुत सारी वर्जनाओं पर प्रश्न उठा रही है और मुक्तचंद लिख रही है हालाएं कि मुक्तचंद मेरी मेरा अपना जो व्यक्तिगत मत है मैं मुक्तचंद को अच्छा मांना हूं कम से कम इससे लोग अभिव्यक्त हो रहे हैं लेकिन मैं किताब के संधर में कहूं तो जो लोग मुक्तचंद लिख रहे हैं कई वर्जनाओं को तोड़ रही है कविता उस दौर में एक परंपरागत चरित्र को उठा करके उसको जीवित करने का प्रयास किया है शुशान जी ने और इसमें जो नायक है इसमें जटायू को नायक चुना गया है जटायू की कह जानी आप जानते होंगे रामायान में और यह जटायू और संपाती ये दोनों भाई थे संपाती जटायू के बड़े भाई थे और इनके पूर्वजन्म से यह किताब शुरू होती है पूर्वजन्म यह किताब भोजपुरी में है मैं बता ना भूल गया यह किताब भोजपुरी में है इनके पूर्वजन्म की कथा से बात शुरू होती है कि कैसे यह पूर्वजन्म में दो राज कुमार थे और यह बड़े शिकारी थे बड़े वीर थे और यह शिकार करते- करते एक रिशी के आश्रम में जाते हैं और वहां पर एक पक्षी को मारते हैं और उससे अपनी छुदा शांत करते हैं भूक शांत करते हैं तो रिशी बड़े आहत होते हैं क्योंकि उनके जो आश्रम में है वहां रक्तपात हो गया तो रिशी श्राब देते हैं तो पहले तो उस घटना का जिक्र होता है उसके बाद जब इनका उनको श्राप मिलता है अगले जन्में गिध्ध की जाती में जन्मने का और फिर श्राप के निवारण की जब यह अनुरोध करते हैं रिशी रिशी कहते हैं कि भगवान श्री राम के हाथ से आपका उधार होगा तो यह यह था कावे के साथ कितनी खूबसूरत हो गई है कितनी विहंगम हो गई है कि क्या कहा जाए और उसके बाद जब यह गिध्ध के रूप में जन्मते हैं दोनों भाई तो यह जो सूर्य का रथ हांकने वाले वरुन हैं उनके सूर्य का रथ हांकने वाले जो सार्थी हैं उन इन लोगों में एक प्रतियोगिता होती है सूर्य को छूने की जिसमें की जटायू आधे रास्ते लोट आते हैं और संपाती बहुत नजदीक पहुँचकर अपने पंख जला करके फिर गिर पढ़ते हैं और उसके आगे यह कहानी बढ़ती है तो जटायू और दशरत की मित्रता होती है राजा दशरत की उसके बाद राजा दशरत और कोशल्या का कैसे मिलना होता है उसकी होती है उसके बाद सीता हरण के प्रसंग पर कैसे जटायू अपने शौरे का प्रदर्शन करते हैं बीच में एक और प्रसंग आता है मैं भूल गया रावण और जटायू के का इसके पूर्व भी एक युद्ध हुआ था जिसमें रावण पराजित हुआ था वहां कथा आती है जब ये अपने गुरु की यग्यकी रक्षा करते हैं तो यह तो थी अंतरवस्तू की जो कथा अवस्तू है लेकिन जो काय पक्ष है वो बहुत ही भोजपूरी भाषा में बहुत शशक्त कावे अब तक जो लोग भोजपूरी भाशा को केवल यह समझते आए हैं जो बहुत मतलब अशलील तरह के गाने लिखने वाले जो लोग हैं उन केवल उनके फ्रेम से केवल उनके चश्मे से देखते आए हैं उनको तो यह किताब जरूर पढ़नी चाहिए और कावे की बात करें तो यह है एक तो इसमें एक और बहुत अच्छी बात की आज जो टाइम पास का टाइम आ गया है तो टाइम पास करने के बड़े वीकृत तरीके आ गये हैं बहुत वीकृत तरीके आ गये हैं उस समय भी जब दो भाई मिलते थे तो जब उनके पास थोड़ा वक्त होता था तो वो क्या करते थे, वो धर्म, जीवन्चरया, इन पर चर्चा करते थे, तो यह भी इस पुस्तक में आपको दिखता है, और जैसे की जटायू पूछते हैं संपाती से, जब यग्य की रक्षा में उपर जो है, आसमान में चक्कर काट रहे हो, तो जटायू पूछते हैं का हम जानी, काहे करे मूनी जग्य क्रिया, रुकाहे के दान करे सब दानी, काफल तीरत नान के होला की काहे प्रथा उपवास पूरानी, काहे तपे तप सीबन में हमके बतलाई नितात बखानी, मतलब छोटा भाई अपने बड़े भाई से पूछता है, यह धर्म यह तप यह यग्य क्यों किये जाते हैं, और तब संपाती क्या उत्तर देते हैं, धीर जवीरता और छमामन की सुचिता और उलोभन पालें, इंद्रिय के अपना वश राखन और हृदै से की रोध निकालें, सत्य के पंथन त्यागे कब अउबुधी विद्या हृदै अपने बई ठालें, बानी हम सुन ले गुरु देव से धर्म के लच्छन इह का हालें, और जब सवया छंद में अधिकतर यह पुस्तक लिखी के, यह लेकिन और कई छंदों का वर्डन भी है, और वह बड़ा कोमल जो भाई-भाई का रिष्टा है, उस पर बहुत कोमल पंक्तियां हैं, और शायद इसी कारण, इनहीं मुझे लगता है, मेरा अपना मत यह है, कि अगर केवल यह दो-तीन अंतरे ही, यह केवल तीन सवये ही इस पूरी पुस्तक में लिखे होते, तो भी मुझे लगता है कि यह पुस्तक लिखना चरितार्थ हो जाता, हलांकि यह और कई सुन्दर सवयों के साथ अन्याय है, लेकिन मेरी अपनी कम इलमी, मेरी अपनी कम जरी जहां तक जाती है, वो यही है, मुझे यह तीन सवये बहुत पसंद है, कि जब जटायू जो है, संपाती के साथ प्रतियोगिता में होते हैं, तो संपाती उन्हें चिढाते हैं, संपाती चिढाते हैं कि आगर तुम हार गए मुझे से जटायू, तो तुम क्या मुझ दिखलाओगे घर जा करके चिलाते हुए बड़े भाई छोटे भाई को चिलाते हैं कि पक्खिया चलो ले आवा मोहे पी ठीया ले आवा असधीरे चल बहराई नाही पई तो होरो ना नीक लागी हमरो खराब लागी हारी के जो हमरा से भाई मोर जाई भा खूबला जवाई हो काहे ठान ठनली सोच पच्छताई वा जो न आज जितब जटायू ता नि सोच लकी जाके घर वामे कौन मुहों आ देखाई वा तो जटायू जो उत्तर देते हैं वा बड़ा खूबसूरत है कि हार स्वीकारी के आपन से हम आपन मुह बिगारब नहीं तू कुछ हू कहब हम तो हरी हार के बात उचारब नहीं और बराबरी में तो हसे हम आपन सांस उखारब नहीं और आज जब भारत की संस्कृती पर सबसे बड़ा संकटी है कि संयुक परिवार टूट रहे हैं भाई भाई अलग हो रहे हैं उस दौर में यह पुस्तक भले परंपरागा थे लेकिन सबसे प्रासंगिक और सबसे कंटेंप्रेरी यह सवया देखें छोट जे मान ले जेठ से हारत काहे के भाई से भाई डेराई आपन सीमा में दूनू रहे तब काहे के भाई से होई लडाई प्रेम से जीत मिले सबको अरू प्रेम से पाट ही वैर की खाई कैसे के भाई हुए अलगा जब एक ही तात अएक ही माई एक ही पालत तात अरू एक ही गोद खेलावत जाई एक ही हाथ को जूला जूलावत दूध पियावत एक ही गाई एक ही भाव से प्रेम करे कचु अंतर ना समझे के हुपाई वेद पूरान बतावत तू है की मिले जग में न सहोदर भाई तो रिव्यू काफी लंबा हो गया चुकि यह पुस्तक वाकर युदूब जाने लायक है और यदि आप कोई परंपरागत पुस्तक जो की फिर से मूल्यों के प्रतिस्थापना में का एक प्रयास कर रही हो और भोजपूरी साहित्य को अगर आप एक अलग एंगल से देखना पढ़ना चाहते हैं तो पहले तो सुशान शर्मा के अन्य गीतों को भी सुनें और यह पुस्तक आप जरूर पढ़ें और खास तोर पर जिनोंने भोजपूरी को केवल अश्लील गानों तक देखा है वो इस पुस्तक में मैं वह तो आपके ऊपर छोड़ता हूँगा पुस्तक पढ़कर के ही जाने जब दश्रत और कोशल्या मिलते हैं तो उस वक्त जो कोशल्या मा कोशल्या के रूप का जो वर्डन है उस वर्डन को जब आप पढ़ेंगे तो आप जानेगे कि नहीं भोज भोजपूरी में श्रंगार ऐसे भी लिखा जाता है कारी कारी लर्चुत चंद्रमा के पास में तो यदि आप कोई परमपरागत पुस्तक जो परमपरागत मुल्यों के स्थापना का प्रयास कर रही हो और भाई-भाई के रिष्टे पर मित्रता के रिष्टे पर यदि आप कोई पुस्तक खोज रहे हैं परमपरागत पुस्तक और भोजपूरी साहित को अलग नजरिये से देखना चाहते हैं तो आप शुशान सर्मा को सुने पढ़ें और यह पुस्तक आप कंसीडर कर सकते हैं थैंक्यू